Hello everyone, welcome to my channel. आज हम ओ की मात्रा को जोड़कर शब्दों को बनाने और पढ़ने का अभ्यास करेंगे। ओ की मात्रा एक खड़ी रेखा और उसके ऊपर एक तिरछी रेखा के रूप में होती है। इसकी ध्वनि होती है ओ ओ ओ। सबसे पहले हम ओ की मात्रा को प्रत्येक अक्षर के साथ अलग अलग जोड़कर पढ़ने का अभ्यास करेंगे। क में जुड़ी ओ की मात्रा बना को, ख, ओ, खो, ग, ओ, गो, घ, ओ, घो, च, ओ, चो, छ, ओ, छो। इसी प्रकार जब हम अलग अलग अक्षरों के साथ ओ की मात्रा को जोड़ जोड़ कर पढ़ते हैं तो हमें शब्दों को बनाने में आसानी होती है। अब बारी आती है शब्दों की। ध में जुड़ी ओ की मात्रा बना धो, साथ में जुड़ा ब और ब पर है बड़ी ई की मात्रा, शब्द बना धो बी, धोबी। धोबी जो कपड़े धोने का काम करता है। ढ में जुड़ी ओ की मात्रा बना ढो, साथ में जुड़ा ल, शब्द बना ढोल। ल में जुड़ी ओ की मात्रा बना लो, साथ में जुड़ा ट और ट पर है आ की मात्रा, शब्द बना लोटा, लोटा। ज में जुड़ी ओ की मात्रा बना जो, साथ में जुड़ा क, जो क, साथ में जुड़ा र, शब्द बना जो क र, जोकर। भ में जुड़ी ओ की मात्रा बना भो, साथ में जुड़ा ज, भो ज, साथ में जुड़ा न, शब्द बना भो ज न, भोजन। म में जुड़ी ओ की मात्रा बना मो, साथ में जुड़ा र, शब्द बना मो र, मोर। ब में जुड़ी ओ की मात्रा बना बो, साथ में जुड़ा त, बो त, अब जुड़ा ल, तो शब्द बना बो त ल, बोतल। क में जुड़ी ओ की मात्रा बना को, साथ में जुड़ा य और साथ में जुड़ा ल, तो शब्द बना को य ल, कोयल। घ में जुड़ी ओ की मात्रा बना घो, साथ में है ड़ और ड़ पर लगी है आ की मात्रा, तो शब्द बना घो ड़ा घोड़ा।
अब ख पर कोई मात्रा नहीं है, र पर भी कोई मात्रा नहीं है। ख, र और साथ में है ग। ग के साथ जुड़ी है ओ की मात्रा, बना गो। साथ में जुड़ा श, शब्द बना ख, र, गो, श, खरगोश। त में जुड़ी ओ की मात्रा, बना तो। साथ में है त और त पर है आ की मात्रा। अब इस त पर ओ की मात्रा है, इस त पर आ की मात्रा है, तो उसे उसी प्रकार से पढ़ेंगे। तो, ता, तोता। ग में जुड़ी ओ की मात्रा बना गो, साथ में है भ और भ पर है बड़ी ई की मात्रा, तो शब्द बना गो भी गोभी। तो इस प्रकार से जिस अक्षर के साथ जो मात्रा लगी होती है उस अक्षर में उसी मात्रा की ध्वनि को जोड़ते जाते हैं और पढ़ते जाते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ओ की मात्रा को जोड़कर शब्दों को बनाना आ गया है। तो चलिए अभ्यास करते हैं और मिलते हैं अगली कक्षा में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।